हेलो एवरीवन, आज हम पढ़ेंगे Class-4 का Unit-4। तो आइए हम स्टार्ट करते हैं Why. I know a curious little boy who is always asking why. Why this, why that, why then, why now, why not, why by the by. He wants to know why wood should swim, why lead and marble sink, why sun should shine and wood should be blow, and why we eat and drink. He wants to know what makes the clouds and why they cross the sky, why sink the sun behind the hills and why the flowers die. Some of those why are not too hard to answer if you will try. Others no ever yet has found the reason why. तो देखिए यहाँ पर जो है ये Why के बारे में बताया जा रहा है। यहाँ पर जो एक बच्चा है वो Why का मतलब होता है क्यों, तो वो क्वेश्चन पूछता है कि ऐसा क्यों होता है, तो इसके बारे में यहाँ पर पोएट जो है वो बताते हैं। तो देखिए क्या कहते हैं वो, I know a curious little boy. तो वो बोलता है कि मुझे पता है। क्यूरियस का मतलब होता है उत्साही, जिज्ञासु। एक उत्साही जिज्ञासु बॉय जो होता है वो बोलता है कि हु इज आस्किंग Why, मतलब कौन पूछता है Why के बारे में, है ना। Why this, why that, why then, why now, why now, why by the by. मतलब जो अगर कोई उत्साही बॉय है तो उसको बहुत सारे क्वेश्चन गिरते हैं, तो वो पूछता है Why this, ऐसा क्यों है, क्या है इसमें, है ना, कैसा है और क्यों है। और Why now का मतलब होता है अभी क्या है, है ना। तो ऐसे वो जो है वो उत्साही बॉय पूछ रहा है Why not, by the by. तो ये देखिए आगे पढ़ेंगे हम लोग। He wants to know why wood should swim. उसको लगता है कि वो पूछता है कि ये जो लकड़ी होती है, वुड का मतलब होता है लकड़ी, वो तैरती क्यों है, मतलब स्विम क्यों करती है। Why lead and marble sink, मतलब जो सिंक होता है वो डूबना, मार्बल और जो लीड होते हैं वो डूबते क्यों है। Why sun should shine and wind should blow, तो वो बोलता है कि जो सूर्य है वो शाइन क्यों करता है और जो विंड है हवा वो क्यों बहती है, वो क्यों ब्रो करती है, है ना। And why we eat and drink, हम लोग खाना क्यों खाते हैं और पानी क्यों पीते हैं या फिर ड्रिंक क्यों करते हैं। He wants to know what makes the cloud, cloud जो है, जो क्लाउड्स है वो कैसे बनते हैं। और and why they cross the sky, वो स्काई को कैसे क्रॉस करते हैं, है ना।
Why sink the sun behind the hills, जो सन होता है वो हिल्स के पीछे पीछे कैसे छुप जाता है। And why the flowers die, तो देखिए वो बोलता है कि जो फ्लावर्स है वो कैसे झड़ जाते हैं, मतलब मुरझा कैसे जाते हैं वो, है ना। तो वो उसको इतने क्वेश्चन गिर रहे हैं। Some of those why are not too hard, मतलब कुछ क्वेश्चन के आंसर देना उतना कठिन नहीं है। To answer if you will try, अगर हम लोग ट्राई करेंगे, अगर आप लोग उसके आंसर देना तो उतना कठिन नहीं है। There's no one ever yet has found the reason why, लेकिन कुछ कुछ जो क्वेश्चन होते हैं उसके आंसर देना पॉसिबल नहीं है, कुछ कुछ क्वेश्चन के आंसर नहीं होते हैं ऐसा उसको लगता है, या फिर कुछ क्वेश्चन के आंसर नहीं पाए जा सकते हैं। तो यहाँ पर जो है ये पोएट बता रहे हैं। तो देखिए यहाँ पर कितनी प्यारी poem थी, है ना। तो चलिए हम लोग कुछ न्यू वर्ड्स को पढ़ेंगे। देखिए क्यूरियस का मतलब होता है जिज्ञासु या फिर उत्साही, है ना। और फिर है लीड का मतलब होता है to guide a group of people. और फिर मार्बल का मतलब होता है little glass ball use by children to play, मतलब जो खेलते हैं उससे, है ना, प्ले करते हैं छोटे बच्चे। तो देखिए फिर होता है सिंक। सिंक मतलब होता है डूबना, है ना, to go down below to surface of water, तो उसको बोलेंगे हम लोग सिंक। तो देखिए हम लोग आगे पढ़ लेंगे, रीडिंग is fun करेंगे हम लोग। Name a few things to sink, तो देखिए मैं आपको बता, तो हम लोग लिखेंगे उसमें some things that are sink are lead, marble and stone. तो ऐसे आप लोग लिख सकते हो, है ना। तो देखिए यहाँ पर list the questions that the little boy ask. Why do lead and marble sink? Why does sunshine? Why does wind blow? तो ऐसे जो है क्वेश्चन वो बच्चा poem में पूछ रहा है, है ना। तो देखिए next, what sort a boy described in the poem. तो मतलब यहाँ पर क्या पूरे poem में बताया गया है कि क्यूरियस के बारे में यहाँ पर बताया गया है। जो बच्चा है वो बहुत ही जिज्ञासु और उत्साही है, तो वो सभी जो है क्वेश्चन यहाँ पर पूछता रहता है। तो यहाँ पर ये सबसे ज़्यादा महत्वपूर्ण वर्ड होगा, है ना। तो देखिए हम लोग let's talk को करेंगे। Why can't we look at the sun during solar escape. तो देखिए यहाँ पर क्या बताया गया है कि we can't look at the sun during solar escape because it hides if itself behind the moon. वो मून के पीछे छुप जाता है, है ना। तो देखिए next, why can't we touch the sun? Sun is very far, वो बहुत ही दूर है हमसे, है ना। Therefore we can't touch the sun, तो हम लोग उसको टच नहीं कर सकते हैं।
Why can't we go out the play in the dark? Our eyes can't see anything in the dark, hence you can't play in the dark. तो हम लोग अंधेरे में नहीं खेल पाते हैं। तो देखिए हम लोग नेक्स्ट करेंगे वर्ड बिल्डिंग को। Fill in the blanks with word from the poem with rhythm with the coloured words in the sentences. तो देखिए why is the dash so high, तो यहाँ पर क्या आएगा? Why is the dash sky so high, ऐसे आ सकता है यहाँ पर, है ना। तो आप लोग ऐसे लिख सकते हो। Do you know the colour of, क्या किसके कलर्स आपको पता होने चाहिए? आप, आपको पता है फ्लावर्स, तो ऐसे यहाँ पर आप लोग डाल सकते हैं, है ना। तो हम लोग आगे पढ़ लेंगे। Have you found who made the, क्या आएगा इसमें? क्लाउड। तो हमारे poem में बताया गया है इसके बारे में, C L O U D S clouds. तो देखिए next, put the glass in the sink after you finish your drink, D R I N K. तो ऐसे यहाँ पर आ सकता है। तो देखिए हम लोग नेक्स्ट पढ़ेंगे। यहाँ पर क्या करना है, the spelling of those word. तो आपको ये राइट करके लिखने हैं स्पेलिंग्स को। यहाँ पर फर्स्ट की स्पेलिंग बना के दिया गया है नो, इसका उल्टा करके लिखा है स्पेलिंग को पूरा। तो हम लोगों को अच्छे से लिखना है। तो आपको यहाँ पे साथ में क्या बनाने हैं, सेंटेंस भी, भी बनाते जाने हैं। तो नो के क्या आएगा, I do not know the question, या फिर आंसर भी आ सकता है, है ना। तो आपको पता नहीं है, ऐसे इसमें हो सकता है। और फिर यहाँ पे डब्ल्यू I S M क्या क्या होगा, swim, S W I M, तो ऐसी स्पेलिंग इसमें आएगी, है ना। She can not swim in deep water, या फिर she can't swim, ऐसे यहाँ पर हम लोग लिख सकते हैं सेंटेंस में। और फिर नेक्स्ट आएगा lead, L E A D. तो देखिए यहाँ पर आप लोग अच्छे से स्पेलिंग को और इसमें लिखते जाइए। Lead can sink in water, ऐसे हम लोग लिख सकते हैं, है ना। और फिर देखिए यहाँ पर क्या आएगा, मार्बल है यहाँ पर लिखा, अच्छे से आप लोग उसको देखिए, फिर बाद में इसको लिखिए M A R B L E, with अच्छी स्पेलिंग लिखिए, मतलब देख के उसको, है ना। तो ऐसे आप लोग बना सकते हैं, है ना। तो चलिए आप लोग लिखिए अच्छे से। और यहाँ पर क्या आएगा, हिल। तो आप लोग मुझे ये जो क्वेश्चन के दो सेंटेंस है वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करिए कि आपको आते हैं सच में, है ना। आप लोग बहुत ही होशियार हैं सब लोग। तो मैं हिल का बताती हूँ, the hill are very steps या फिर वेरी हाई, ऐसे हम लोग लिख सकते हैं। तो चलिए जो बचा है आप लोग I hope करेंगे कमेंट। तो चलिए हम लोग आगे पढ़ेंगे।
Let's write करेंगे हम लोग। देखिए यहाँ पर let's write करना है, डिस्कस एंड राइट करना है। Why do cat and dog fight, तो यहाँ पर लिख सकते हैं हम लोग cat and dog fight because they are best friend. तो ऐसे हम लोग कर सकते हैं यहाँ पर। Why do we walk across the road not run, तो we walk across the road and not the run because we might meet with an accident. तो एक्सीडेंट होने की वजह से हम लोग दौड़ते नहीं हैं उस पर ज़्यादा, है ना। Why do people like ice cream, तो हम लोग क्या लिखेंगे, the people like ice cream because it melt in our mouth. तो वो मेल्ट हो जाती है हमारे माउथ में, तो ऐसे हम लोग लिख सकते हैं, है ना। तो चलिए लिखिए आप लोग भी। तो यहाँ पर देखिए नीचे आपको क्या करना है, write down leads to questions using why. तो आप लोग पूछ, पूछ सकते हैं उसको, why are, why have you not finish your breakfast, या फिर why are you not finish your homework, ऐसे भी your homework ऐसे हम लोग लिख सकते हैं। Why have you not finish your homework, ऐसे हम लोग वहाँ पर क्वेश्चन बना ही सकते हैं। तो बनाइए आप लोग भी क्वेश्चन, I hope आप लोग अच्छे से बनाएंगे। तो ये देखिए यहाँ पे फन टाइम है, तो आप लोग इसको पढ़ लीजिए, हम लोग नीचे पढ़ लेंगे, है ना। तो ये देखिए यहाँ पर छोटी सी poem है, सॉन्ग, उसको पढ़ेंगे हम लोग। The man in the onion bed. I met a man in an onion bed. He was crying so hard, his eyes were red and the tears rolled off the end of his nose as he ate his way down the onion rows. He ate and he cried, but for all his tears, he sung, he sang, sweet onions, oh my dears, I love you, I do, and you love me, but you makes me as sad as a man can be. तो देखिए यहाँ पर कितनी प्यारी सी poem है। वो बोलता है कि मैं एक ओनियन से मिला था, मतलब ऑनियन बेड से। He was crying so hard, his eyes were, were red. तो वो क्राई कर रहा था, है ना, और फिर क्या होता है कि उसके टीयर आ जाते हैं, वो काटता है तो उसको, है ना, उसको फिर वो नोज़, नोज़ में भी उसके रेड रेड हो जाता है पूरा उसका नोज़। तो ओनियन की जो रोज़ है उसके बारे में यहाँ पर बताया गया है। वो क्या करता है, उस ओनियन को खाता है, तो फिर क्या होता है, he ate his, uh, cried but for all his tear, उस वो रोने लग जाता है और वो फिर सॉन्ग बोलता है, sweet onions oh my dears I love you, I do and you love me, But you make me as sad as a man can be. तो तभी क्या होता है, वो रोने लगता है और क्या होता है, वो सैड हो जाता है। तो देखिए ये पिक्चर में आपको दिखाया गया है, है ना।